बिस्मिल्यर्वानी रहीम असलावलेकूम मैं हूँ सबाना और मैं बनाने जा रही हूँ अपनी किचन में मूंग दाल पकोड़े की सबजी तो आईए बनाना शुरू करते हैं तो इसे बनाने के लिए मैंने एक कप छिलके वाली मूंग की दाल को 30 मिनट के लिए पानी में भीगो दिया था अब इसे अच्छे से धो लेंगे और फिर एक मिक्सर जार की अंदर डाल कर इसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे तो देखें पेस्ट मैंने बना लिया है अब इसे एक मिक्सिंग बाउल के अंदर टांसफर करेंगे और अब एक बड़े साइस की प्याज और आठ से दस लसन की कलिया एक इंच अद्रक का टुकड़ा इन सभी को बारीक चौप करेंगे और दाल पेस्ट के अंदर शामिल करेंगे अब इसके अंदर 4-5 टेबल इस्पून बेस्ट शामिल करेंगे और इसे अच्छ से मिक्स करेंगे अब 1 टेबल इस्पून साबुत धनिया हलका सा क्रेश करेंगे और इसके अंदर शामिल कर देंगे हाफ टेबल इस्पून बुना कुटा जीरा, हाफ टेबल इस्पून अमचूर पाउडर और हाफ टेबल इस्पून अजवायन, हाफ टेबल इस्पून लालमिश पाउडर और नमक टेस्ट के अकॉडिंग शामिल करेंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया शामिल करेंगे और इसे अच्छे से फेंट लेंगे और अब गैस के ऊपर ओयल गरम होने के लिए रख देंगे और इसे 2-3 मिनट अच्छे से फेंट कर रेश्ट के लिए छोड़ देंगे फिर 5 मिनट बाद इसके पकोड़े बना लेंगे तो देखें इसे रखे हुए 5-7 मिनट हो चुका है और ओयल भी हमारा अच्छे से गरम हो गया है तो आब इस मैटर से छोटे-छोटे पकोड़े बनाएंगे और तेल के अंदर डाल देंगे और इसे चारो तरफ से लाइट ब्राउन हो जाने तक फ्राई करेंगे तो देखें पकोड़े हमारे ब्राउन हो गया है तो अब इने बाहर निकाल लेंगे और बचे हुए बैटर से इसी तरह के पकोड़े बना कर तयार कर लेंगे तो सारे पकोड़े हमारे बन चुके हैं तो अब इसके लिए ग्रेवी त्यार करेंगे ग्रेवी बनाने के लिए मैंने एक बड़ी कड़ाई के अंदर तीन टेबल स्पून ओयल गरम होने के लिए रख दिया है और ओयल को गरम होते ही इसके अंदर वन टेवल इस्पून साबू जीरा डालेंगे और क्रेकल होने देंगे और फिर एक प्याज और अधरक लेशन का मैंने पेश्ट बना लिया था इसे डाल देंगे और फिर इसे दो से तीन मिनट तक अच्छे से भून लेंगे जार के अंदर थोड़ा सा पानी डाल कर गुमा कर इसे भी डाल देंगे तो इसे भूनते हुए तीन से चार मिनट हो चुका है तो अब इसके अंदर एक टमाटर क्रश किया हुआ शामिल करेंगे और हाफ टेबल इस्पून हल्दी पाउडर तू टेबल इस्पून धनिया पाउडर और वन एड़ा हाफ टेबल इस्पून लाल मिर्चो का पाउडर शामिल करेंगे नमक टेस्ट के कोडिंग डाल कर इसे अच्छ से मिक्स करेंगे और इसे फिर से भून लेंगे 2-3 मिनट तक तो देखें मसालों के उपर तेल नजर आने लगा है और मसालों को भूनते हुए 2-3 मिनट हो चुका है तो अब इसके अंदर 2-3 टेपल स्पून दही शामिल करेंगे ये होममेट दही है और ये बिल्कुल भी खटी नहीं है इसे अच्छ से मिक्स करेंगे और फिर से 2-3 मिनट तक भून लेंगे इसे कवर करेंगे और फिर से भून लेंगे जब तक के मसालों के उपर तेल नजर ना आने लगे तो देखें मसालों को भूनते हुए 7-8 मिनट हो चुका है और मसालों के उपर तेल नजर आने लगा है तो अब इसके अंदर 1-2 गलास पानी शामिल करेंगे और इसके अंदर एक उबाल आ जाने देंगे तो ग्रेवी के अंदर उबाल आ गया है तो अब इसके अंदर अपने सारे पकोड़े शामिल करेंगे 1-4 टेबल इस्पून गरम मसाला पाउडर और थोड़ा साहरा धनिया डालेंगे और इसे फिर से कवर कर देंगे अब्सर्ब कर लता है तो अगर आपको कोई सब्जी समझ ना आए तो आप इसे जरूर ट्राई करें तो देखें इसे दम पर पकते हुए 3 मिनट हो चुका है तो गैस का फ्लेम ओफ करेंगे और इसे डिश आउट करेंगे और इसके उपर हरा धनिया और हरी मिर्चो से गर्निशिंग करेंगे इसे आप चावल या रोटी के साथ सेफ करें ये बहुत ही टेश्टी बनी है आप जरूर ट्राई करें अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, कमेंट्स करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और मेरे लेटिस वीडियो देखने के लिए वेल आइकन को जरूर दबाएं अल्ला हाफीज